नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में हम DD direct free to air जो एचडी बॉक्स है उसके बारे में बात करेंगे। तो हम अपनी जैसे शॉप पे हर रोज़ ऐसे एचडी बॉक्सेस बेचते हैं। जब हम बॉक्स स्टार्ट करते हैं तो हमें कुछ इस तरह का मिलता है। ये वाला मेनू होता है इसमें एचडी बॉक्स में। आजकल लगभग जो सभी बॉक्सेज आ रहे हैं उनमें इसी तरह का कार्ड आ रहा है जो पीसीबी है। तो उसकी सिस्टम इंफॉर्मेशन मैं पहले आपको दिखा देता हूँ। उसमें रिमोट कुछ इस टाइप का होता है। सभी लगभग बॉक्सेज में, ज़्यादातर बॉक्सेज में 95 यही यही रिमोट और ऐसा ही कुछ उसका मेनू वगैरह आता है। तो ये इसके सॉफ्टवेयर लोडर और सॉफ्टवेयर वर्जन इसमें छियासठ सौ पाँच एस एन के हार्डवेयर वर्जन है इसमें। तो इसका बोर्ड भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस तरह का बॉक्स एच डी हमें मिलता है। हम हर रोज़ काफ़ी बॉक्सेस सेल करते होंगे, पर जब हम ये नया बॉक्स लेके आते हैं, कस्टमर को देते हैं, तो सबसे पहले जो इसमें आता है प्रोग्राम नोट एग्जिस्ट आता है इसमें। तो नेक्स्ट स्टेप होता है कि हम कस्टमर को अपने यहाँ से इसका ब्लाइंड स्कैन करके दें। तो जैसे ब्लाइंड स्कैन करते हैं तो उसमें भी टाइम लगता है। उसके बाद हम ब्लाइंड स्कैन करके कस्टमर को बॉक्स दे देते हैं, पर उसमें प्रॉब्लम ये होती है कि कोई चैनल कहाँ पे होता है, कोई कहाँ पे होता है। तो कस्ट मान लो हम नॉर्थ इंडिया में हैं, तो नॉर्थ इंडियन का जो कस्टमर देखता है उसके हिसाब से हम चैनल्स उसको लिस्ट वाइज लगा के दे सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इसी पे बात करते हैं। दुकानदार के पास इतना टाइम नहीं होता, ब्लाइंड स्कैन तो चलो कर देते हैं, उसके बाद चैनल्स को मूव करें, डिलीट करें, जो फालतू चैनल है उनको पीछे लगा दें, या जो एक्स्ट्रा चैनल्स आ जाते हैं उनको डिलीट कर दें या मूव कर दें अपने हिसाब से। तो अगर हम कैटेगरी वाइज कस्टमर को चैनल्स लगा के दे देंगे तो कस्टमर उसमें खुश हो जाएगा। कस्टमर्स को सबको पता नहीं होता कि ये चैनल्स कैसे लगाने हैं। तो जैसे हम उसके लिए चैनल्स को, टीवी चैनल्स हैं, यहाँ पे फ़िलहाल तो नो आ रहा है। सबसे पहले तो हम ब्लाइंड स्कैन करके देंगे तो उसमें काफ़ी टाइम लगता है। तो उससे बढ़िया हम कुछ ऐसा कर दें कि हम आज की वीडियो में हम ये भी बात करेंगे कि यूएसबी से हम इस बॉक्स का सॉफ्टवेयर कैसे करते हैं, तो उससे हम हमारा टाइम भी बचा सकते हैं। अगर हम दो मिनट का टाइम लगता है यूएसबी से कस्टमर को सॉफ्टवेयर करके दे दें, काफ़ी कुछ हमारा टाइम उसमें बच जाता है। तो ये सब कैसे करेंगे, चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इसी पे बात करते हैं। तो ठीक है, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं, यहाँ पे ब्लाइंड स्कैन कर लेते हैं इसका, क्योंकि इसमें चैनल्स नहीं आ रहे हैं। इसके लिए हम एंटीना सेटिंग्स में जाएंगे। चलो सैटेलाइट लिस्ट में चलते हैं।
कोई भी के you satellite जैसे एन एस एस सिक्स लगा के हम अगर सर्च कर देते हैं इसको, प्रीसेट्स ब्लाइंड आएगा इसमें, F T A only yes कर देंगे और सर्च कर देंगे। तो इस सर्च में हमारे तीन चार मिनट लग जाते हैं। तो देखिए अब सर्च हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ मैं ओके दबा के प्रेस कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ इनको। तो हमारे चैनल्स अब इसमें आ चुके हैं। तो इसमें सर्च में हमारा तीन चार मिनट का टाइम लग गया है इसमें। तो अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप रहता है, अगर हम कस्टमर का थोड़ा बहुत, कस्टमर की थोड़ी बहुत हेल्प या मतलब अपने जैसे नॉर्थ जोन हो गया हमारा, उस हिसाब से चैनल लगाएंगे, तो नेक्स्ट स्टेप हमें जाना पड़ता है इसमें टीवी चैनल्स में जाते हैं। तो यहाँ पे जैसे सन टीवी, जी पंजाबी, ये हर तरह के चैनल्स लिस्ट वाइज आए हुए हैं। तो कस्टमर या तो खुद करता है अगर उसको नॉलेज है, या वो हमें बोलेगा कि चैनल्स हमें एक जगह इकट्ठे कर दो जो हमने देखने हैं। तो चैनल्स अगर हमने डिलीट करने हैं तो यहाँ पे रिमोट पे वन की प्रेस करेंगे। रिमोट पे वन, वन की प्रेस करने पर ये थोड़ा जैसे डिलीट वाला ऑप्शन है थोड़ा ऊपर चला जाता है। तो अब हम डिलीट इनको कैसे करेंगे, सबको डिलीट जो जो करने हैं, मान लीजिए ये डी डी वंदे कुछ ऐसे चैनल्स हैं जो हम नहीं देखना चाहते, सब पे क्रॉस का निशान लगा देंगे पहले, और फिर उसके बाद जैसे हम सेव करने हैं तो मेनू की की प्रेस करेंगे यहाँ से, तो ओके करके हम सेव कर देंगे। तो जो हमने मार्क किए थे चैनल्स वो डिलीट हो जाएंगे। और अगर हम अपनी पसंद के चैनल्स मूव करते हैं, मूव करने के लिए हमें रिमोट से ये दो नंबर की प्रेस करेंगे, जैसे वहाँ पे दिखाई टू मूव दिखाया हुआ है ना, जैसे ये दो पे लिखा हुआ है मूव, तो रिमोट से हम दो नंबर की प्रेस करेंगे तब ये जैसे अलग से मार्क हो गया। तो अब हम जो भी चैनल्स आगे पीछे मूव करना चाहते हैं तो उसको ऐसे ये डबल एरो अप डाउन आ जाएगा, तो नीचे साइड जाएंगे तो जहाँ पे छोड़ देंगे वहीं पे ये लग जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद हम मेनू की प्रेस करेंगे तो ओके करके सेव कर देंगे। तो देखिए हमारा ये जो सन चैनल था हमारा ये पाँच नंबर चैनल पे आ चुका है ये हमारा चैनल। तो ये मूव करने का हो गया ऑप्शन। उसके बाद अगर मैं आपको सब कुछ डिटेल में बताऊंगा तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। अगर हम ऐसे ही सभी कस्टमर के चैनल्स सेट करते हैं ना तो कम से कम हमें पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा लग जाता है, इसलिए कोई नहीं करके देता। और कई बार कस्टमर बिल्कुल मतलब जैसे बुजुर्ग टाइप होते हैं या ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते तो उनसे ये सब नहीं होता है। तो उसके लिए हम कस्टमर की हेल्प कैसे करेंगे और अपना टाइम कैसे बचाएंगे, इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप अपने हिसाब से, जैसे आप नॉर्थ जोन में साउथ में, उस हिसाब से अपनी चैनल कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मैं अब इनको ना चैनल्स को ज़रा जल्दी जल्दी लगा लेता हूँ। तो देखिए मैंने अब यहाँ पे चैनल्स अपनी पसंद के हिसाब से लगा दिए हैं जेनर वाइज। जैसे मैंने कुछ पहले पंजाबी चैनल्स लगा दिए, उसके बाद मूवीज और जो सीरियल्स वगैरह के आते हैं जो मतलब हमारी लैंग्वेज के यहाँ नॉर्थ जोन के, वो मैंने चैनल आगे लगा दिए। तो अब हम क्या करेंगे, एक बॉक्स में सभी तरह के जैसे हमने चैनल्स अपनी पसंद के हिसाब से लगा लिए, तो अब हम एक ऐसे पेन ड्राइव लेंगे और इसके पीछे लगा देते हैं। अब पेन ड्राइव बिल्कुल हमारे यहाँ खाली होनी चाहिए, क्योंकि हमने यहाँ पे इसका जो डंप होता है ना, इसका बैकअप लेना है। तो डंप लेने के लिए हम मेनू में जाएंगे, यूटिलिटी में जाके सिस्टम इंफॉर्मेशन, फैक्ट्री रीसेट और सॉफ्टवेयर upgrade में जाने के बाद यूएसबी upgrade नहीं करना, हमें डंप लेना है। तो एक बात का ध्यान रखें, डंप लेते वक्त आपका बॉक्स बिल्कुल बंद नहीं होना चाहिए, बीच में मतलब लाइट नहीं जानी चाहिए इसकी। तो यहाँ पे प्रेस ओके करेंगे, फाइल पथ देना है हमें इसमें, यूएसबी सी है, ओके कर देंगे। तो यहाँ पे यूएसबी की लोकेशन आ गई है। तो अब यहाँ पे प्रेस ओके कर देंगे। तो जो हमने चैनल्स और अपने हिसाब से सेट किए ना, उसी हिसाब से इसमें डंप सेव हो जाएगा। तो चलिए अब डंप सेव कर देते हैं। ज़्यादा टाइम नहीं लेता ये, पंद्रह बीस सेकंड में डंप हमारा सेव हो जाता है पेन ड्राइव में।
तो यहाँ पे हमारा डंप सक्सेसफुल हो चुका है, तो ओके करके अब हम यहाँ बैक चले जाएंगे। तो दोस्तों अब हम इसको बॉक्स को फैक्ट्री रीसेट करके पहले की तरह ले आते हैं। चलिए अब मैं इसको फैक्ट्री रीसेट कर देता हूँ, तो हमारा बॉक्स जैसे हम नया खरीदते हैं उस कंडीशन में आ जाएगा। फैक्ट्री रीसेट, चार बार कोड डलेगा जीरो, ओके। तो डंप लेने में ये डंप दूसरे बॉक्स में करने का ये है कि वो बॉक्स सेम होना चाहिए, सेम सॉफ्टवेयर और सेम हार्डवेयर वर्जन होना चाहिए। तो इससे ऐसा करके हम अपना काफ़ी टाइम बचा सकते हैं और कस्टमर को भी अच्छा लगेगा कि उसको उसके पसंद के हिसाब से कुछ तो चैनल्स मिल जाएंगे अगर वो खुद सेट नहीं कर पाता है तो। तो देखिए बॉक्स हमारा प्रोग्राम नोट एग्जिस्ट आ रहा है। तो पेन ड्राइव में आपको आपको दिखा देता हूँ कि ये ऑल डंप नाम से ये फाइल होती है, ये आप देख भी सकते हैं। तो पेन ड्राइव में अभी मेरे वो फाइल पड़ी है। तो देखिए अब हमारे पास यहाँ कोई चैनल नहीं आ रहा है, नो प्रोग्राम एग्जिस्ट आ रहा है। तो अब हम मेनू में जाएंगे, utility system information, system information मैं फिर से दिखा देता हूँ आपको। तो देखिए आपके जो सेम बॉक्सेज होने चाहिए, तो आप अपना टाइम तभी बचा पाएंगे, नहीं तो आप बॉक्स भी डेड कर सकते हैं। तो मैं आपको ये बोलूँगा नहीं कि आप ये सॉफ्टवेयर करो या ना करो, ये आपने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे लेना है, ये करना है। तो यहाँ पे सिस्टम इंफॉर्मेशन तो आपने दे दी, छियासठ सौ पाँच एस एन के है ये और वर्जन one point zero point one N K है। तो चलिए अब हम सॉफ्टवेयर upgrade में चलते हैं। तो यहाँ पे अब हम यूएसबी upgrade करेंगे। यहाँ पे upgrade रहेगा, यहाँ पे ऑल रखना है, ऐप यूजर कुछ नहीं, ऑल रखना है। अब फाइल पथ देंगे, प्रेस ओके करेंगे, फिर से ओके करेंगे। तो ये जो हमने डंप सेव किया था तो ये डंप ऑल बिन हमें मिलेगा इसमें। ओके करके हम इसने ओके करके हमने इसका पथ सेलेक्ट कर दिया। अब यहाँ फिर से ध्यान देने बा, वाली बात है, बॉक्स की लाइट आप नहीं जाने देंगे, अडाप्टर को ठीक से लगा लेंगे कि ताकि ये हमारा सॉफ्टवेयर लेते हुए हिल ना जाए। तो चलिए अब स्टार्ट कर देता हूँ मैं।
Dump load करने में हमें मुश्किल से एक मिनट लगता होगा। बॉक्स अपने बाद अपने आप रीबूट हो जाता है इसमें। तो देखिए जो हमने चैनल्स सेटिंग्स की थी ना, हमारी पूरी चैनल सेटिंग्स वैसे की वैसे हमें मिल जाएगी। देखिए स्टार्टिंग में मैंने पंजाबी चैनल्स लगाए थे, देखिए वैसे के वैसे आ गए। दोस्तों ये अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इस एस टी बी बॉक्स को, H D F T A box को सेट फाइंडर की तरह यूज करना सीखेंगे। तो दोस्त अब तक के लिए बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं।